Hello everyone, welcome to my channel आज science और technology के सहारे इनसान चांद पर भी पहुँच गया और मार्स पर जी यानि चांद और मंगल में जीवन है वहाँ पर भी कोई रह सकता है जीवन का प्रमाण आज science ने खोज लिया और science दिनों दिन तरक्की करता जा रहा है भले उसके advantages के साथ disadvantages भी लोगों के सभुख आ रहे हैं लेकिन science है जो निरंतर आगे बढ़ता चला जा रहा है अब उसकी खोज इश्वर कहां है इस बात पर है कई वज्ञानिकों ने माना नहीं है इस बात को कि इश्वर का अस्तित्व भी है Newton नहीं मानते थे Edison नहीं मानते थे कि इश्वर का अस्तित्व भी है और उसी प्रकार इनकी ही तरह कई ऐसे और वज्ञानिक भी है स्टिफेन होकिंग मिदिन का नाम है वो भी इश्वर के अस्तित्व को सिरे से नकार देते यानि उन्हें पता नहीं रहता है वग्यानिकों के कि हाँ इश्वर न कहां रहते हैं लेकिन वो सिरे से इस बात को नकार देते हैं कारण उनके पास कोई proof नहीं है और science proof की बात करता है यानि उसका कहना है ज्यानिकों का कि यदि कोई चीज इस दुन्या में है तो वो हमें दिखलाई पढ़नी चाहिए और वो कहां है उसका पता हमें लगना चाहिए जब तक हमें ये पता नहीं कि श्वर कहां है इस ब्रह्मा जो का विश्कार कैसे हुआ आग का विश्कार कैसे हुआ माचिस यानि मैच बोक्स किसने बनाया रेल गाड़ी किसने बनाया टीवी किसने बनाया सब चीज का प्रूफ है तो जब साइंस के पास हर चीज का प्रूफ है तो वो ब्रह्मांड को भी इस बात का प्रूफ मानता कि king bank theory के द्वारा इस प्रम्हांट का जन्म हुआ है बिंग बैंक ठोरी के ही द्वारा यानी एक शुन्य से एक बिंदू से ब्लस्ट होने के कारण इस पूरे प्रम्हांट का निम्हानों ये बात वह वह बानता है लेकिन इश्वर के ताकत के ऊपर वह वो हमेशा question करता है आज मेरा वीडियो सिर्फ विज्ञान के ऊपर नहीं बलकि मैं प्रूफ के साथ विज्ञान से ही एक question करूंगी और scientist के साथ और science के students के साथ कि अगर इश्वर का कोई अस्तित्वर नहीं है तो कृपिया ये बताए कि उस पूरे ब्रह्मांड का रचयता फिर कौन हुआ कैसे ये शुन्य से ये ब्रह्मांड का फैलाव धीरे-धीरे स्टार्ट हुआ और अब वैग्यानि कह रहे हैं कि ये ब्रह्मांड और भी तीरे आगे बढ़ता चला जा रहा है तो साइंस के स्टूडेंट जो होंगे वो यही कहेंगे कि बिग बैंक की त्योरी जो है इसमें काम आती है यानि एक से अनिक होता ये चला जा रहा है और ये आगे होता चला जाता इसमें भगवान का क्या हुआ अब मेरा फॉस्ट यहिव को पता हो एक मैमल शिपको तैयार किया गया उसकी मा के जैसा जिसका नाम रखा गया नाइनटीन नाइंटी जिए 6 को साइन्टिस्ट के कोशिशों के बावजूर ये क्लोन तयार किया गया और उससे बच्चे भी हुए लेकिन साथ वर्ष की आयू में ही वह मैमल अगर तयार कर सकते हैं और इन फ्यूचर एक इंसान अगर मर गया तो उसके सेल्स के द्वारा या किसी और डोनर के सेल्स के द्वारा हम खूब हूब वैसा ही इंसान तयार कर लेंगे जो कई वर्षों तक जिन्दा रहेगा और उसी के तरह का तो क्या साइंस सक्सेस्पुल हुआ यानि क्लोन की थियोरी उनकी पुरी तरह से अंसक्सेस्फुल हो गए फर्स्ट सेकेंड पॉंट क्यों साइस आज ये पता नहीं लगा पाया है कि एक इंसान की मित्यू कब होनी है कैसे होनी है साइस तो ये पता कर लेता है क्योंकि एक स्थे मशीन के द्वारा सारे और इसके और नईनी टेक्नोलोजी से सारे और अर्गेंस प्रॉपर काम कर रहें कि नहीं कर रहें ये तो पता लगा लिया जाता है और एक इप्रोक्स गोग बता देते हैं कि इस और ये का पैलियर इतने समय के अंदर हो सकता है लेकिन क्या exact time, exact date, exact month और exact year क्या science आज बता सकता है कि किसी इंसान के मित्यू कब होनी है आज caesarian के माध्यम से बेबी का जन्म या बच्चों का जन्म हो जा रहा है डॉक्टर 9 months के पहले ही caesarian के माध्यम से operation करके बच्चे का जन्म करवा ले थे, normal के side में नहीं जाते लेकिन कब तक वो आत्मा जो इस दुनिया में आई है जिवित रहेगी, survive करेगी, कर सकती है क्या exact time निकाल सकता है आज science बिल्कुल नहीं उसके हाथ में ही नहीं है, first, second point मैंने बताया अब third point, आत्मा किस प्रकार शरीर के अंदर कहां रहती है lungs कहां है, आपने निकाल लिया, kidney कहां है, आपने निकाल लिया, bones आपने निकाल लिया सब कुछ आपने एक से machine के द्वारा, अपनी technology के द्वारा, हर चीज के पहुँच आपने कर ली हर चीज तक आप पहुँच के, blood circulation कैसे होता है, veins में कैसे जा रहे हैं, कैसे blood की supply हो रही है, कैसे oxygen मिल रहा है सब कुछ आपने जान लिया, लेकिन उसी शरीर में आत्मा कहां पर है, किस छोर में है आत्मा का निवास क्या science ने ये पता कर लिया, ये इश्वर द्वारा किया गया है, जिसे इंसान न कभी जान पाया था, न कभी जान पाया है, और नहीं कभी जान पाएगा और एक example मैंने भगवान का दिया, कि इश्वर है, इस ताकत को आपको स्विकार करना पड़ेगा मृत्यू आत्मा, तीसरी बाद आत्मा निकल कर कहा जाती है, क्या होता है उन आत्माओं का जो इस शरीर को छोड़ती है, नहीं पता लगा पा रहा है विज्ञान, लेकिन उसका दावा है, कभी न कभी वो इस बात कभी पता लगा लेगा और चौथी बाद, समय, सूरज क्यों, मौर्निंग में ही निकलता है, रात को क्यों नहीं, क्या सूरज के निकलने का टाइम, विज्ञान, चेंज कर सकता है, नहीं नहीं, नेक्स्ट बाद, चांद और तारे भी निकलते हैं, तो साइन्टिस्ट कहेंगे और साइन्स के स्टूडेंट भी कहेंगे कि ऐसे ही ब्रहमांड की रचना हुए, यानि हर कोई समय, तो समय कोई कंट्रोलिंग पावर किसके हाथ में है, क्या समय की कंट्रोलिंग रहा है, तो ये भी कर ले, क्यों एक मरीज के मृत्यू के समय, डॉक्टर भी हाथ खड़े करते हैं, और कहते हैं, कि अब जो करेगा, इश्वर करेगा, हमने अपनी तरफ से सब कुछ कर दिया, यानि कहीं न कहीं, इंसान को मजबूर होना पड़ता है, लेकिन वो अपने त चीजों पर control कर सका है, astrologer एक समय तक आपको बता सकते हैं, कि ऐसा होने वाला है और एसा होगा, लेकिन क्या future incidents astrologers अपनी astrology के माध्यम से बदल देते हैं, ना वो past बदल सकते थे, ना वो future बदल सकते हैं, अगर इंसान के हाथ में भी इस समय का control आ गया, तो इंसान आज क्या क सिर्फ अमीरों का राज्य ही इस दुनिया में होगा यानि वो अपने परिवार को नित्यू तक जाने ही नहीं देंगे तो फिर सिर्फ गरिबों की मौत होगी और अमीरों की नहीं भगवान ने सिर्फ जमीन आकाश जल अमीरों को नहीं दिया बलकि सभी को दिया अगर इंसान का कंट्रोल इस पर भी हो जाए विज्ञान का कंट्रोल इस पर भी हो जाए तो कुछ सिमित मात्रा में यह सब चीजे कुछ लिमिटेट लोगों तक ही पहुँच कर रह जाएंगे चुकि यह चीजें इश्वर के हाथ में हैं इसलिए सब को मिल रही है खुली हवा पानी और इंसान को जिंदा रहने के लिए समय और रौशनी सुर्य की रौशनी यह सारी चीजें इश्वर की देन हैं जो समान रूप से सभी के लिए हैं इन्हें मनुष्य खरीद कर अपनी तिजोरी में अपने धरों में कैद नहीं कर पाता है यह इश्वर का होने का सबसे बड़ा प्रमान तो इश्वर है कहीं न कहीं इस पूरे प्रम्हांड को चलाने वला दिज्ञान चाहे जितनी तरक्की कर ले इश्वर तक नहीं पहुंस सकता आप जान सकते यह इश्वर को बुद्धि के तरक पर नहीं तरक के तरक पर नहीं सिर्फ मन की आँकों के द्वारा आपके पास वो ज्ञान का प्रकाश होना चाहिए आत्मा का प्रकाश आपके पास होना चाहिए तभी आप उस इश्वर को जान पाएंगे भले वो कहीं आपको दिखलाई नहीं पढ़ रहा है लेकिन पूरे प्रम्हान को वही चला रहा है ऐसा मेरा मानना है और ऐसा एक दिन विक्यान भी मान देगा Thank you very much for watching my video